बालिका वधू जैसे कई टीवी सीरियल की एक्ट्रेस रही नेहा मर्दा शादी के 10 साल बाद मां बनने वाली हैं। हाल ही में नेहा का बेबी शावर हुआ। प्रेगनेंसी की वजह से नेहा इन दिनों अपने होम टाउन पटना पहुंच गई हैं। यहीं उनकी गोद भराई की रस्म हुई, जिसमें उनका पूरा परिवार और मुंबई से पहुंचे कुछ एक्टर शामिल हुए। इस दौरान नेहा ने पर्पल रंग का अनारकली सूट पहना हुआ था, जिसमें वो बेहद खूबसूरत लग रही थी। उनके चेहरे पर साफ-साफ प्रेगनेंसी ग्लो दिख रहा था। सेरेमनी में होने वाले बच्चे के लिए एक गाना भी डेडिकेट किया गया। इस दौरान नेहा को गहने, कपड़े और कई गिफ्ट्स मिले। नेहा ने साल 2012 में पटना के बिजनेसमैन आयुष अग्रवाल से शादी रचाई थी। हालांकि शादी के कई साल बाद भी नेहा ने प्रेगनेंसी को लेकर कभी नहीं सोचा। आज तक को दिए इंटरव्यू में नेहा ने कहा कि मुझे कभी नहीं पता था कि मैं मां बनूंगी, क्योंकि कभी मैं इसे लेकर महत्वाकांक्षी नहीं रही, कभी कोई ऐसी फीलिंग ही नहीं थी। चूंकि अब जब मां बनने जा रही हूं तो मुझे ऐसा लगता है कि इससे बेहतरीन एहसास कभी जिंदगी में महसूस नहीं किया। मैंने इतने लंबे समय तक एक बहुत खूबसूरत इमोशन को मिस किया। उस वक्त लोग कहते थे कि मां बनने के बाद औरत अपने आप में पूरी हो जाती है, तो लोगों को देने के लिए मेरे पास बहुत से तर्क होते थे। मैं कहा करती थी कि अरे मैं तो पहले से ही पूरी हूँ, अब इस प्रोसेस से गुजर रही हूँ तो उनकी बातें सही लगने लगी हैं, मैं निशब्द हो गई हूँ। फिलहाल नेहा का ये सातवां महीना चल रहा है और जल्द ही वो अपने बच्चे को जन्म देंगी। नेहा को इस वक्त पूरी इंडस्ट्री से बधाइयाँ मिल रही हैं। हमारी तरफ से भी नेहा को एडवांस में बहुत बहुत बधाई।